करनाल में haryana police में नौ सौ अट्ठासी सिपाही अपना प्रशिक्षण पूरा करके पुलिस सेवा में शामिल हो गए। दरअसल करनाल के मधुबन में haryana police एकेडमी के दीक्षांत परेड मैदान में रिक्रूट सिपाहियों की passing out prade हुई, जिसमें haryana police महानिदेशक Shatrujeet Kapur ने समारोह में शिरकत की। इस अवसर पर मीडिया से बात करते हुए डीजीपी Shatrujeet Kapur ने कहा, लोकसभा चुनाव सबसे अधिक शांतिपूर्ण तरीके से करवाए गए। इस तरह विधानसभा चुनावों को बेहतरीन तरीके से संपन्न करवाएंगे।
चुनाव आपने देखा कि जो पार्लियामेंट के चुनाव हुए वो पिछले पच्चीस वर्ष में सबसे ज़्यादा शांतिपूर्ण तरीके से, निष्पक्ष तरीके से करवाए गए। पूरे प्रदेश में एक भी स्थान पर, एक भी बूथ पर रीपोल करवाने की आवश्यकता नहीं पड़ी। तो उसी भावना से आगे बढ़ते हुए हम जो असेंबली के इलेक्शन हैं, जो उम्मीद है कि अगले दो या तीन महीने के अंदर आएंगे, उनको भी बेहतरीन तरीके से संपन्न करवाएं।
वहीं पुलिस महानिदेशक ने कहा कि कांवड़ यात्रा के लिए समुचित प्रबंध किए गए हैं, ट्रैफिक की व्यवस्था अलग से की गई है और कांवड़ शिविर पर अलग से सुरक्षा रखी गई है। इस कार्य के लिए पड़ोसी राज्यों के साथ तालमेल बनाया गया है।
कांवड़ यात्रा के लिए समुचित प्रबंध किए गए हैं, उनकी जो ट्रैफिक की व्यवस्था वो अलग से की गई है और आपने देखा होगा कि इनके जो शिविर बनते हैं वहाँ पर भी सुरक्षा की पूरी व्यवस्था की गई है, पूरे रूट पर व्यवस्था की गई है और कोई भी अप्रिय घटना होने पर समुचित पुलिस बल तैयार रहता है वहाँ पर तुरंत पहुँच करके लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। और इसके साथ साथ जो हमारे नेबरिंग स्टेट्स हैं, चाहे उत्तर प्रदेश हो या हमारे दिल्ली हैं और दूसरे राज्य हैं, इनके साथ भी पूरे तालमेल के साथ haryana police अपना काम करती है।
बहरहाल लॉ एंड ऑर्डर को बनाए रखना किसी बड़ी चुनौती से कम नहीं होता। खासकर कांवड़ यात्रा में शांति व्यवस्था को बनाए रखना जरूरी है कि प्रशासन किसी भी चुनौती को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने के लिए तैयार रहे, जिससे प्रदेश में शांति बनी रहे। SuryaSamachar के लिए करनाल से हिमांशु नारंग की रिपोर्ट।